हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं किस तरीके से आप जो है आपके Zerodha Kite के अंदर F&O यानी कि फ्यूचर्स एंड जो ऑप्शंस होता है उसके ऑप्शन को कैसे आप ओपन कर सकते हो, उसको कैसे स्टार्ट कर सकते हो, कितना ईजी है कितना डिफिकल्ट है, सारा का सारा इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दोस्तों बेसिकली ये जो वीडियो है ये कंप्लीटली होने वाली है मोबाइल फ़ोन बेस्ड और सेम ही प्रोसेस आप जो है लैपटॉप में फॉलो कर सकते हो, लैपटॉप के अंदर थोड़ा ईजी रहेगा। पहले मैं वीडियो लैपटॉप में बनाने वाला था अदर, बट अभी मुझे पता चला कि मैक्सिमम जो भाई हैं हमारे वो काइट ऐप को यूज़ करते हैं, मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं, इसलिए मैंने जो वीडियो है यहाँ पर बनाने की सोची है। तो दोस्तों अगर मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ, आपको नॉर्मली आपका जो काइट ऐप है उसको ओपन कर लेना है। जैसे देख सकते हो मैंने ओपन कर लिया है, मेरे यहाँ पर वॉच लिस्ट में मैं आ चुका हूँ। सबसे पहले मुझे आप यहाँ पे कॉर्नर पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा O Z zero eight five two के नाम से, तो ये बेसिकली मेरी आईडी है। यहाँ पर प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना है, आपकी आईडी कुछ भी हो सकती है। यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा कंसोल का, तो आपको कंसोल पर क्लिक करना है। कंसोल पर क्लिक अगर ना हो तो आप portfolio, trade book, P N L, I P O किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। मैं पोर्टफोलियो पे क्लिक करता हूँ तो इसके बाद में आपको ये एक ब्राउजर ओपन करने का ऑप्शन देगा, तो ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। मैं क्रोम यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद में आप एक वेबसाइट पे पहुँच जाओगे। अगर आप सेम ही काम लैपटॉप के ऊपर कर रहे हो दोस्तों तो आप अपने लैपटॉप में भी पहुँच सकते हो। सिमिलरली आपको अपनी होल्डिंग्स में, ये मुझे यहाँ पर अपनी होल्डिंग्स दिखा रहा है, आप जो है यहाँ पर नॉर्मल Zerodha डॉट कंसोल भी लिख सकते हो या कंसोल डॉट Zerodha लिख सकते हो, इजीली आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो। तो आप जैसे देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर ये काफ़ी सारी चीज़ दिखा रहा है। मुझे यहाँ पर क्लिक नहीं करना है, मुझे यहाँ पर तीन बट ये आपको लाइन दिख रही होंगी, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा माई अकाउंट का। जी हाँ दोस्तों, आपको माई अकाउंट करना है। मैं दोबारा आपको यहाँ पर एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर टॉप पे लिखा हुआ है माई अकाउंट और यहाँ पर नाम के पास में आ जाएगा माई अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों आप एक दूसरे पेज पे पहुंच जाओगे और अगर मोबाइल फ़ोन में हो तो आपको यहाँ पर एक ब्लू कलर की एरो दिखेगी, अगर आप लैपटॉप में हो तो आपको ईजिली वहाँ पर साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन इस तरीके के दिखने लग जाएंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन आपके पास सामने आते हैं पर्सनल का, नॉमिनीज का, बैंक का, डीमेट का, सेगमेंट का, डॉक्यूमेंट्स का और काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। आपको इनमें से किसी पे भी क्लिक नहीं करना, आपको सेगमेंट्स के ऊपर जाना है क्योंकि सेगमेंट के अंदर हम इसको जो है एनेबल करने वाले हैं। तो मैं यहाँ से क्लोज करके सेगमेंट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सेगमेंट्स में आ गया और सेगमेंट बेसिकली क्या है कि आप अपने Zerodha के अंदर कौन कौन से सेगमेंट्स को लागू करना चाहते हो। दोस्तों एक मैं यहाँ पर बात बता देना चाहता हूँ, आप यहाँ पे NSE futures and option और BSE future and option का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखने लग गया होगा। इसका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं होता है, आपको इस यहाँ से डायरेक्टली टोगल बटन पर क्लिक करना है और ये दोनों ही हो जाएंगे। मैं भी करके दिखाने वाला हूँ आपको, लेकिन इससे पहले एक चीज़ एक्सप्लेन मैं कर देना चाहूँगा आपको कि अगर आप सोच रहे हो कि आप Future and Option वाले ऑप्शन टिक करें तो उसके लिए आपको एक चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी और वो है यहाँ पर आपको इनकम प्रूफ। अगर दोस्तों आपकी होल्डिंग्स के अंदर टेन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का टोटल यहाँ पर होल्डिंग्स पड़ी हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको एक ईजी सा ऑप्शन मिलने वाला है जिसको यूज़ करके आप इसको एनेबल कर सकते हो। अगर नहीं है उसके अलावा तो आपको एक काम करना पड़ेगा, पाँच सिक्स मंथ की कोई भी आप अपनी जो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है यानी कि आपके जो बैंक है उसकी पाँच सिक्स मंथ की आपको यहाँ पर जो है अपलोड करनी पड़ेगी। कोई भी चीज़ अपलोड कर सकते हो, बहुत ईजी है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कस्टमर केयर से भी डिस्कशन कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपके पास ये जो है टेन थाउजेंड से ज़्यादा की आपके पास होल्डिंग हो तो आप क्या काम कर सकते हो, अगर आपके पास कुछ पैसे पड़े हैं तो आप एक बार के लिए टेन थाउजेंड की होल्डिंग रख सकते हो, जस्ट फॉर आपको क्या है कि बार बार दिक्कत नहीं आएगी। अदरवाइज अगर आप नहीं सोच रहे हो कुछ भी बाय करने का तो आप जो है प्रीवियस पास्ट कुछ मंथ की अपनी जो इनकम स्लिप है या फिर आपकी जो बैंक की जो स्टेटमेंट है उसको यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हो। कहाँ पर अपलोड करनी है वो आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको फ्यूचर्स एंड ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा ये टोगल हो चुका है दोनों, और उसके बाद में स्क्रॉल डाउन करके आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू करोगे यहाँ पर आपसे काफ़ी ऑप्शन पूछेगा, एक्टिवेट मैं NSE future and option और बीएसई future and option दोनों करने वाला हूँ। ग्रोस इनकम जो है यहाँ पर मैं बिलो वन लाख ही कर रहा हूँ, अगर आपकी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा कर सकते हो। अब मेरे पास देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है कि use my holdings statement as income proof, otherwise आप जो अपने इनकम स्लिप भी डाल सकते हो और चाहो तो आप और भी यहाँ पर जो डिटेल्स हैं वो अपलोड कर सकते हो। अभी मुझे अगर वो नहीं दिखाता तो मैं यहाँ पर क्लिक करके मुझे वो ऑप्शन मांग लेगा। अब हालांकि मेरी यहाँ पर जो इनकम, मेरी यहाँ पर जो होल्डिंग है वो टेन थाउजेंड से ज़्यादा है, तो ईजिली मैं यहाँ पर जिसको प्रोसीड कर पा रहा हूँ। अगर आपको डाउट आता है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आंसर करने की कोशिश करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे थोड़ा टाइम लेगा यहाँ पर। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर your segment modification request has been submitted मुझे इसने दिखा दिया है, यानी कि अब मेरी रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है। इसके बाद में मुझे यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। ऑलमोस्ट मैंने कस्टमर केयर से बात की थी, वो क्या आपको दो से तीन दिन का यहाँ पर जो है वेट करना पड़ेगा। उसके बाद में हम इसको यहाँ से अप्रूव कर देंगे और फिर आप जो है इसको ईजिली चेकआउट कर सकते हो। अब I hope मेरे पास शायद ऊपर से मेल भी आ चुकी है, इसको मैं एक बार चेकआउट कर लेता हूँ। ये दोस्तों आप देख सकते हो मेरे पास एक नोटिफिकेशन भी आ चुकी है, यहाँ पर मेरे पास ईमेल आ चुकी है कि Zerodha अकाउंट में मॉडिफिकेशन रिक्वेस्ट जो है वो अप्रूव भी कर दी है इन्होंने। तो आप चेक कैसे कर सकते हो? चेक करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, नॉर्मल आपको अपने वापिस से काइट में जाना है और यहाँ पर जो आप जब इसको ओपन करोगे तो नीचे की तरफ यहाँ पर इसके अंदर दिखा देगा आपको कि कौन कौन से ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। आप चाहें तो प्रोफाइल के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से भी आपको दिख जाएगा। दोस्तों अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे को सेगमेंट्स के अंदर बीएससी म्यूचुअल फंड और एनएससी ही दिखा रहा है। तो जैसे आप जैसे देख सकते हो यहाँ पर अप्रूव अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पर मेरे पास मेल आ चुकी है, तो यहाँ पर टाइम लेगा ये दो से तीन दिन का। दो से तीन दिन के बाद आप जो यहाँ पर चेकआउट करोगे तो यहाँ पर सेगमेंट्स के अंदर आपको यहाँ पर Future and Option भी दिखने लग जाएगा। I hope video के अंदर जो इन्फॉर्मेशन दी है वो उसको आपको हेल्पफुल लगी है। अगर लगती है तो यार आपको लाइक करना है, चैनल को SBSCRIBE भी करना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि आप हर बार मिस कर देते हो। अगर आप ऐसे मिस करते रहोगे तो आपको हमारे तरीके से आने वाली बेहतरीन से बेहतरीन अपडेट्स नहीं मिलेंगी। लाइक करके कर दीजिए मोटिवेट और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।